हाउज ओफ वेलनेस के एक नए एपिसोड में आप सब का स्वागत है आज मिनास जी से हम सीखेंगे बाइलाटरल ड्रॉइंग या डबल डूडल के बारे में दोनों हाथों से एक समय क्या ड्रॉइंग हो सकती है और इसके फाइदे क्या होते हैं ये एक आर्ट थेरपी का फर्म है जो हमारे ब्रेन में ट्रॉमा को हील करने में बहुत मदद करता है बायो में इसके अन्य फाइदे भी लिस्टिड हैं सो ओवर टू यू मिनास जी हलो आज मैं आपको बहुत ही एक फ़न अक्टिविटी बताऊंगी जिसका नाम ब्रेन जिम में डबल डूडल प्ले कहा गया है ये हम दोनों हाथों को लेकर अक्टिविटी करते हैं तो जब हम ये अक्टिविटी करते हैं तो हमारा हाथ और हमारा आख का कोओडिनेशन होता है जिसको eye hand coordination कहते है और because हमारा right brain hemisphere है वो हमारे left side of the body को control करता है motor movement के लिए और हमारा left brain hemisphere है वो हमारा right side of the body को motor movement के लिए control करता है तो जब हम दोनों हाथ से जब कुछ करते है activity तो हमारा दोनों hemisphere brain का काम करता है और stimulate होता है तो चले हम यह start करते है पहले हम हवा में करेंगे तो आप आपका हाथ ऐसी तरह से जैसे मैंने रखा है ऐसा रखिए और फिर आप out in out in और आप जब यह करेंगे तब आप वो अपने हाथों को देखना है फिर उपर नीचे उपर नीचे उपर नीचे फिर हम circles बनाएंगे फिर हम square बनाएंगे फिर हम rectangle बनाएंगे फिर हम Christmas tree बनाएंगे और फिर हम Christmas tree को decorate करेंगे मज़ेदार है ना? और भी हम activity कर सकते हैं जिसे के हम पीछ में से लेके across, across, उपर, side, diagonal, अंदर से बाहर, circular movements, बाहर से अंदर, circular movements. तो आप ये activity आपके grandchildren के साथ भी कर सकते हैं, और जब आप उनके साथ करेंगे, तो आप उनकी जो पसंद का music है वो background में लगा के कीजिए, और इतना मज़ा आएगा उनको. तो चलो, हमने जो भी activity मैंने आपको जो हवा में बताई, वो हम दुबारा करेंगे, और इस time पे मेरे पास ये scarf है, में लोंगे, और आप handkerchief ले सकते हो, tissue paper ले सकते हो, अगर नहीं है कुछ भी, तो just हाथ से आप कर सकते हो, और हम अब ये करेंगे, आपका पसंद दीता music के साथ, चलो, शुरू करते हैं, अब हम इस हीम अक्टिविटी, पेपर पर करेंगे, तो आप देख सकते हो, यहाँ पर पेपर है, और मैंने दो markers ले हुए है, और मैंने बीच में एक line बनाया है, और अब मैं, जो भी हवा में हमने किया, sleeping line, standing line, circle, square, triangle, Christmas tree, और हम डेकोरेट करेंगे, Christmas tree, और आप कुछ भी कर सकते हैं, जैसे हमने circles किया, बहार की तरफ, और आप circles कर रहे हैं, अंदर की तरफ, आप कुछ भी कर सकते हैं, लेकिन शर्ट यह है कि आप दोनों हाथ से, आप मुझे पताना के आपको यह activity कैसे लगी, चीर्स तो वेलनेस, थैंक यू सो मच मिनास जी, बहुत मज़ा आया आज, और मैं रिक्वेस्ट करती हूँ, सभी सीनियर्स को, प्लीज प्लीज इसे ट्राइ करिये, और अपनी ड्रॉइंग्स हमें भेजना न भूलें, हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेर कीजिये, चास्ट वेलनेस,